नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूं आपके साथ मुस्कान उस्मानी। रुक करते हैं यूपी की बड़ी खबरों की ओर। लखनऊ के निषाद पार्टी के प्रदेश मुख्यालय पर कैबिनेट मंत्री संजय निषाद ने अहम प्रेस वार्ता की, जिसने हाल ही में संपन्न हुए नगरीय निकाय चुनाव में निषाद के प्रदर्शन पर चर्चा करते हुए कहा कि हमारा ग्राफ बढ़ते ही जा रहा था और आने वाले लोकसभा चुनाव में हम अपने घटक दल बीजेपी के साथ मिलकर ही चुनाव लड़ेंगे। साथ ही हम अपने पार्टी के साथ विंग बनाएंगे जो समाज के हर वर्ग को जोड़ेगा। साथ ही आने वाले 30 मई को हम मत्स्य पालन विभाग के पोर्टल का नींव रखेंगे, जिससे हम योजनाओं को धरातल पर भी उतारेंगे। 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर 80 सीट पर हम अपने संगठन को लेकर तैयार हो चुके हैं। इसी क्रम में प्राइम टीवी से खास बातचीत में गोरखपुर से सपा महापौर प्रत्याशी काजल निषाद पर बड़ा हमला बोलते हुए उन्होंने क्या कुछ कहा है वो भी आपको सुनाते हैं।
उत्तर प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री संजय निषाद हमारे साथ हैं। आज आपने एक अहम प्रेस वार्ता रखी है, तमाम जानकारियों को साझा किया है। अगर बात करें नगरीय निकाय चुनाव संपन्न होने के बाद अब लोकसभा चुनाव नजदीक है, आपका संगठन कितना तैयार है इस चुनाव के लिए?
देखिए, हम पूरे प्रदेश के 80 सीटें हैं, 80 सीटों पर मेरा संगठन है। इसी की वजह से 2019 में सपा बसपा एक हो गए थे, फिर भी हम भारतीय जनता पार्टी को जिताने में सफल हुए। उस संगठन को और सुदृढ़ कर रहे हैं। 27 जिले जो हम साढ़े चार लाख से ऊपर मछुआरे हैं, जो नदियों के किनारे हैं, जो राप्ती है, गंगा है, बेतो बेतवा है, घाघरा है और सब जो है गंगा जमुना है, तो इस सब नदियों के किनारे वाले जितने भी लोकसभा हैं वो बहुत निषाद बाहुल हैं, मछुआरे बाहुल हैं। इनकी दशा दुर्दशा अंग्रेजों मुगलों ने खराब की थी। सबसे पहले इनको सुधार, इनके विकास के मुधारा में लाने के लिए उन 27 जिलों को आगे किया हूँ। पहले चरण में 27 जिला है, फिर उसके बाद 27 होगा, तीन तीन चरणों में पूरे अस्सी, अस्सी के लोकसभा को हम तैयार कर लेंगे और निश्चित रूप से 2024 में फिर से मोदी जी को गद्दी बैठा।
आप अपने संगठन को तैयार कर रहे हैं, प्रदेश भर में अलग अलग जगहों पे जा रहे हैं और बात करें तो आपके बड़े भाई बीजेपी के तमाम नेताओं से मिलकर कहीं ना कहीं 2024 की तैयारी में जुटे हुए हैं। कितने सीटों पर निषाद पार्टी अपने उम्मीदवार उतार सकती है और कितनी जगह तैयार है?
देखिए, मैं तैयार किया था पिछले बार हम 70 सीटों पर चुनाव लड़ रहे थे, 2017 में एक विधायक थे और निश्चित रूप से वहाँ मैं दस हज़ार, बीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार वोट पाया था। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी को आ रहा और 2022 में बुला कर अपने से कितनी सीटें आप ले लो और इतना जीत सकते हो, तो निषादों को भी 3 जिताया, आपने देखा करछना में जिताया, मैंने मझवा में जिताया, मैं चौरी चौरा जिताया और निषादों को जिताया। और भी है 11 सीटें ऐसी ली थी जो जिसमें कभी भारतीय जनता पार्टी नहीं जीतती थी, 9 सीटें उसमें मैंने जीत कर इतिहास रचा। तो ऐसे में 11 विधायक पहुँचे। तो भारतीय जनता पार्टी बड़े भाई है और निश्चित रूप से बुलाकर चिंतन मनन करेगी और निश्चित रूप से बताऊँ कि लोकसभा में भी भोजन भरी थाली निषाद पार्टी जाएगी।
संजय जी, आपके ही क्षेत्र से आती हैं काजल निषाद, महापौर की प्रत्याशी थी गोरखपुर से। वो इस आरोप को लगा रही हैं कि संजय जी भोजन भरी थाली अकेले खा रहे हैं और उस समाज ने उस थाली को सजाया। उनके इस आरोप पे आप क्या कहेंगे?
जिस सरकार के साथ वो है उस सरकार ने छीन लिया था थाली, निषादों की थाली छीन लिया, उनकी नौकरी छीन लिया, मछुआ कल्याण मछुआ पद था उसको ख़त्म करके उर्दू अनुवादक भर्ती कर दी। उससे पूछें कि किसने छीना था वाला। मैं मछुआ कल्याण कोष की स्थापना कर दिया हूँ। तीस को उसका पोर्टल खुलेगा, हम उनको शिक्षा देंगे, उनको मकान देंगे, उनके बच्चों का परवरिश में करेंगे, बुजुर्गों होंगे उनको देंगे, बारात घर बनेंगे, ये लाइब्रेरी होगा, उनको दुर्घटना हो गई तो हम सहायता करेंगे, उनको हम ट्रेनिंग कराएंगे, रोजगार कराएंगे। निषाद राज बोर्ड योजना है, मुख्यमंत्री ये हमारी योजनाएं हैं। जिस सरकार के जिस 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 पार्टी में है उनकी सरकार रही हो, कोई एक लाइन लिखा हो तो बताएं वो लोग। माइक पर कुछ भी बोला जा सकता, समाज को कुछ भी गुमराह किया जा सकता। और ये भाड़े के पहलवान जो आज के दिन में समाजवादी पार्टी में है, उनका वो भाड़े पर हैं, जिस दिन जितना भाड़ा लगा उस दिन रहेंगे काजल वहाँ, उसके बाद चली जाएंगे। जिस तरीके से कांग्रेस में रही, बसपा में रही, फिर यहाँ आ गए, यहाँ से भी चली जाएंगे जहाँ उन्हें मौका मिलेगा। आज निषाद हमारे साथ है, निषाद निषाद पार्टी के साथ है, अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ रहा है। और दो चार बेचारे गरीब हैं, जाकर उनको उल्टा सीधा पढ़ा कर जो है बयानबाजी कराना, ये ओछी राजनीति कहती है। क्योंकि कुछ किए हों, किसी के साथ कुछ किए हों, वो बताएं कि मैंने इतना किया है, कौन क्या किया है उसको बताएं। हमारे पॉजिटिव वर्क को भी तो बताएं मैंने क्या किया है। मैंने जेल गया है राजनीति में, जिस जिस पार्टी के साथ है मैं अधिकार समाज को मांगने के लिए जा रहा था तो गोली मार दी, तीन सौ दो मुलजिम बना दिया, पिटाई किया, तो छीना कौन है? छीनना तो अलग बात है, ऊपर से कहर डाया समाजवादी पार्टी ने। तो ये तो बेशर्मी है कि किसी को कहा जाए कि नहीं, ये तो दो लाइन बोले ना समाजवादी पार्टी के, जिनका नाम आप ले रहे हैं। एक बार रैली हुई थी यहीं, यहीं आए थे हम लोग ज्ञापन देने के लिए, यहाँ लाठी चार्ज हुआ था और लक्ष्मण मेला मैदान में हम लोग गए थे और वहाँ उन्होंने क्या कहा था समाजवादी पार्टी के खिलाफ कि हम साइकिल का वो निकाल के गद्दी उसी पर बैठा देंगे समाजवादी पार्टी। तो ऐसे में आदमी को लालच में आके कुछ भी बोला जाए तो लालच में आकर जो भी चाहते हैं उनको बुलवाते हैं, उनको कुछ नहीं, वो न निषाद है न कुछ है, उनके बारे में कोई चर्चा नहीं। चर्चा पॉजिटिव करिए, पॉजिटिव ही चर्चा करिए। समाजवादी पार्टी ने क्या निषादों के लिए किया है, समाजवादी पार्टी या बसपा ने कांग्रेस ने क्या निषाद पार्टी के निषादों के लिए किया। आज भारतीय जनता पार्टी
2022 चुनाव में कहीं ना कहीं आप मंचों से मछुआरा समाज के लिए निषाद समाज के आरक्षण की कहीं ना कहीं आवाज़ उठाते हुए नजर आए थे, मगर अभी तक अगर बात की जाए तो आरक्षण मिला नहीं है। क्या 24 में भी एक बार फिर अपने बड़े भाई से आप इस बात को करेंगे?
मेरा समाज सत्तर साल से इंतजार किया है और इंतजार के साथ सताया भी गया है। सत्ता सुख उन लोगों ने भोगा, हमारा समाज सताया गया है। जब सत्तर साल सताया जा सकता है और इंतज़ार कर सकता है तो हमारा आज सरकार हमारे समाज को सुख दे रही है। अब कोई निषाद जाता थाने में तो रेटे नहीं बोलते दरोगा, कहते हैं आइए निषाद जी। एसडीएम के यहाँ जाते हैं तो कहते हैं आइए निषाद जी।
पहले क्या कहते थे, कहाँ आ गया तुम, तो अब उनको लगता है नहीं डॉक्टर संजय हैं, कहीं फ़ोन आ जाएगा तो मैसेज चले जाएगा, योगी जी जांच कराएंगे तो ख़त्म हो जाएगा, चले जाएंगे घर। तो ऐसे में सम्मान मिल रहा है, सत्ता का सम्मान मिल रहा है। सम्मान के साथ साथ उनके आरक्षण पर भी चर्चा हो रही है। सत्तर साल इंतजार कर सकते हैं तो कुछ और दिन इंतजार करेंगे। जिस तरीके से धारा तीन सौ सत्तर खत्म हुआ, राम मंदिर बना, तो इनके आरक्षण भी लागू होगा। सही दिशा में जा रहा है। ये लोग गुमराह करते हैं, इनको सही बात बताते नहीं। पहली बार है सत्तर साल में कि R G I registrar general of census of India ने एक्सेप्ट किया कि केवट मल्लाह मझवार अनुसूचित जात के हकदार हैं, सामाजिक न्याय मंत्रालय को देना है, उसको यहाँ भेज दिया। माननीय योगी जी ने इस पत्र को भेजा था कि डॉक्टर संजय कहता है कि केवट मल्लाह मझवार अनुसूचित जात के हकदार हैं, क्या सच्चाई दिशा निर्देश मांगा था मुख्यमंत्री जी ने। तो सही सही बात आर जी आई ने अट्ठारह जनवरी दो हज़ार बाईस को उन्होंने लिख के दिया कि नहीं, ये डॉक्टर संजय की बात सही है, लेकिन समस्या है कि आप वहाँ तो स-, अगर हमारी सही दिशा में चल रहा है, प्रधानमंत्री आज उनके वहाँ जब हम वोट दबाते थे हाथी साइकिल पंजा का, तो इनके मुख्यमंत्री के यहाँ आते थे तो डंडे खाते थे। आज इन्होंने बटन दबाया है निषाद पार्टी और भाजपा का, तो मुख्यमंत्री भी हर हफ्ते कैबिनेट में बैठ के हमसे हाल चाल लेते हैं। मोदी जी जब जब एस एम एस डालते हैं, बुला के हाल चाल ज्ञापन देते हैं। कोई ऐसा मंच नहीं होगा माननीय प्रधानमंत्री का जब भी निषादों के लिए निषाद डॉक्टर संजय से निषाद पार्टी, मोदी जी ने नौ बार जय निषाद राज का नारा लगाया, योगी जी जय निषाद राज का नारा लगाते हैं। मेरे सम्मान में निषाद राज किले को पर्यटक स्थल घोषित कराते हैं। ये बेईमान पार्टियां कई ईंटा दिए हैं, कई बार नारा लगाई हैं, कई बार गई निषाद राज। अट्ठारह परसेंट आबादी का वोट ही चाहिए, न तो सम्मान देंगे, न तो उनका नौकरी देंगे, न हिस्सा देंगे, खाली गुमराह करेंगे। हमारे जितने नेता थे, मैं कहता जिस समय जांच कराया जाएगा सब कटघरे में आएंगे। महेंद्र सिंह राजपूत, धनीराम वर्मा, रघुवर दयाल वर्मा, मनोहर लाल, जयपाल कश्यप, जूरी बिंद, हैं, फूलन देवी, जमुना निषाद, इन लोगों के समय में मारे गए थे। ये सारे नेताओं को मरवा दिया, अब डॉक्टर संजय नहीं मरवा पाएंगे, क्योंकि अब बंदूक में ताकत नहीं, बटन में ताकत है, सेना तैयार है, ऊपर ट्रेनिंग चल रहा है। और इसके वजह से जितने लोग हमारा हिस्सा खाने वाले थे वो सब खत्म हो रहे हैं। और निषाद पार्टी, भारतीय जनता पार्टी एक ऐतिहासिक पार्टी है। जिस तरीके से त्रेता में भगवान राम ने गले लगाया था, मोदी जी ने हमें गले लगाया, निश्चित रूप से इनकी समस्याओं का समाधान होगा।
जी बिल्कुल, तो उत्तर प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री संजय निषाद थे, जिनका साफ तौर पे कहना है कि आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर हम पूरी तरह से तैयार हैं। हमारा संगठन उत्तर प्रदेश के पचहत्तरों जिलों में स्थापित हो रहा है और हम आगे की लड़ाई लड़ते रहेंगे और मछुआरा समाज की बेहतरी पर लगातार काम करते रहेंगे। कैमरामैन विजय के साथ मैं विभांशु, प्राइम टीवी लखनऊ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।